नमस्कार दोस्तों आज हम एक एसी कंपनी के बारे में बात करने वाला हूँ जिसने नव अनुपात 5 की रेशियो में बोनस की घोशना की है पूरी जानकारी इस बारे में आपको दी जाएगी दोस्तों लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन अन कर लीजिए या वेट्रिफाइड टाइल्स सेरमिक वस्तूओं और सुरक्षा निवेश्ट के वैपार में है कमपनी का अहमदाबाद में गोदाम और भौती का स्टोर है जहां उसके टाइल उत्पादों का कारोबार होता है कमपनी घर में किसी भी अवैशकता के लिए टाइल्स और मार्वल वेश्टी है फर्स और दिवार की टैल्स, बाथरूम की टैल्से, मोजाइक और बार्डर, रसोई और ओर्डोर, सीधिया और बालकनी कमपनी का मार्केट केप 12.7 करोड का है, इसका मौझूदा कीमत 83 रुपया 70 पैसा है यह 52 हाई 194 रुपया है और 52 लो 56 रुपया 40 पैसा है, अस्टोक का पी ए 169 है, अस्टोक का पी ए अगर 25 के आसपास रहता है तो सही माना जाता है, लेकिन अभी यह थोड़ी महंगी पर रही है इस स्टोक की बुक वेल्यू 29 रुपया 40 पैसा है, और यह कमपनी डिविडेंट नहीं देती है इसका डिविडेंट येल्ड 0.00 परसेंट है, मतलब की यह डिविडेंट नहीं देती है ROC माइनस 2.28 परतीसत है, ROE माइनस 2.6 परतीसत है और इसका अंकित मुल 10 रुपया है, मतलब यह स्टोक आगे चलके अस्प्लीट भी कर सकती है अगर इसका 50 और 200 दिन का मुविंग एवरेज की बात करें, तो यह उसके नीचे काड़ोबार कर रहा है यह लगभग 80 के आसपास में है इसका दोस अगर कौनस की बात करें, तो पिछले तिमाही में परमोटर होल्डिंग में कमी आई है जो की मैनस 7.2 परतीसत की कमी आई है परमोटर ने अपनी 46.4 परतीसे हिस्सेदारी गिरवी रखी है कमपनी पर 524 दिनों का सबसे ज़्यादा कर्ज है कारेसिल पुंजी दिवस 26.5 दिन से बढ़ कर 62.1 दिन हो गया है कमपनी ट्रेडिंग सेक्टर में काम करती है और यह ट्रेडिंग सेक्टर में आठवे नमबर पर आती है पहले नमबर पर अदानी इंटरप्राइजेज है और इसकी सेल्स की बात करें तो यह 10.5 सुनी करोर की सेल की है जो की लगतार मार्च 2022 सितंबर 2022 और मार्च 2023 और सितंबर 2023 की तुलना में देखे तो कभी बढ़ी है और कभी घटी है अभी सबसे ज़्यादा है 10.5 सुनी करोर और इसका सुध लाब की बात करें तो कभी कमपनी मैनेस में गई है कभी लाब में गई है अभी 0.22 करोर के लाब में है सुध लाब में है कमपनी की सेल्स की बात करें तो कमपनी की सेल्स में कभी बढ़त आई है कभी गिरावट आई है 2022 में देखिए 20.26 करोड का है और 2023 में 9.23 करोड का है और TTM में देखें तो 13.95 करोड का है और इसकी नेट प्रोफिट की बात करें तो 0.08 करोड की नेट प्रोफिट है इसका compounded sales growth देखें तो 3 साल में 9 परतीसत है और TTM में –11 परतीसत है compounded profit growth देखें तो 3 साल में – 5 परतीसत है और TTM में – 87 परतीसत है और stock price अगर CAGR में देखें तो यह 1 साल में 27 परतीसत है और return on equity 5 साल में 22 परतीसत है और 3 साल में 23 परतीसत और last year में – 3 परतीसत है अगर इसकी share holding pattern की बात करें तो पर्मोटर्स सितंबर 2023 में 69.08% है जो की सही है जो की 50% से हमेशा पर्मोटर्स को जादा होना चाहिए FII 6.58% है और पबलिक 34.34% है जैसा कि आप देख सकते हैं इसकी Official Announcement में इसने 9.95 की रेशियो में बोनस की घोशना की है और इस कमपनी का नाम ध्यानी टैल्स मार्बलेज है और इस कमपनी का एक स्टेट कमपनी ने 7 दिसंबर को रखी है